क्या हाल चल रहे हैं बिटकॉइन के और Crypto Market के, बात करेंगे क्या अपडेट्स हैं, क्या सेंटीमेंट बने हुए हैं। तो बिटकॉइन की जहां तक बात करते हैं, 61,200 के लेवल चल रहे हैं इस टाइम पे। 60,000 के बैरियर बड़ी स्ट्रॉन्ग मूवमेंट के साथ बिटकॉइन ने तोड़े हैं और ये बड़ा इंपॉर्टेंट लेवल है, 60,000 से ऊपर आ चुके हैं, ठीक है। जिनको नहीं लगता था कि नया ऑल टाइम हाई नहीं लगेगा, उनके लिए तो कहीं ना कहीं बहुत सारे लोग जो क्रिप्टो को स्कैम, क्रिप्टो को डेड, बिटकॉइन को डेड बोल रहे थे, उनको तो शॉक किया ही किया है बिटकॉइन ने। तो खैर अब जो लेवल्स आ चुके हैं वो बड़े इंपॉर्टेंट लेवल हैं। महीना भी नया शुरू हो चुका है मार्च का, और ये महीना क्या कर सकता है भैया, बिटकॉइन के नए हाई लगा सकता है, ठीक है, नया हाई देखने को मिल सकता है। अब कैसे मिलेगा, कब मिलेगा, क्योंकि आज तो पहला दिन है, अभी कुछ कहना पॉसिबल थोड़ा जल्दबाजी होगा, ठीक है। तो थोड़ा सा वेट करेंगे, फर्स्ट वीक कैसा जाता है मार्च मंथ का, सेकंड वीक क्या होता है, ठीक है, थोड़ा सा वेट करेंगे, उसके बाद जो चीज़ें, जो सिनेरियोज बनेंगे वो डिस्कस करेंगे। तो अभी फ़िलहाल हो सकता है कुछ दिन बिटकॉइन बस लिक्विडेशन गेम करे, ठीक है। तो 61,200 डॉलर पे बिटकॉइन इस टाइम पे चल रहा है। तो सबसे पहला अपडेट है Binance की तरफ से। Binance फेस कर रहा है नाइजीरिया के अंदर बैन। नाइजीरियन अथॉरिटी Binance के खिलाफ है, तो Binance भी कम नहीं है, Binance ने भी रिमूव कर दिया है नाइजीरियन नायरा को from the P to P platform. तो नाइजीरिया को भी बाय बाय कह दिया है, नाइजीरियन करेंसी नायरा को भी यहाँ पे बाय बाय कह दिया पी टू पी प्लेटफॉर्म से। तो सबसे पहले बात करेंगे बिटकॉइन ईटीएफ के वर्ल्ड में क्या कुछ हुआ है। ग्रे स्केल ने आज पहला मार्च, फर्स्ट मार्च को, मार्च के पहले दिन ग्रे स्केल ने 3600 बिटकॉइन डिक्रीज किए। आठ ईटीएफ ने 10,999 बिटकॉइन ऐड किए हैं 680 मिलियन डॉलर के, of which BlackRock added 9730 bitcoin 601 million dollar के। अकेले ब्लैक रॉक ने 9730 बिटकॉइन ऐड किए हैं 600 मिलियन डॉलर के। नेक्स्ट हम बात करेंगे P I four two exchange. आठ न्यू पेयर्स को ऐड किया है इस एक्सचेंज ने। कौन कौन से पेयर्स हैं थोड़ा यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो पी आई फोर टू की अगर मैं बात करूँ, सारे I N R के अंदर पेयर्स हैं और Bharat number one crypto I N R futures platform. तो फ्यूचर ट्रेडिंग का प्लेटफॉर्म है पी आई फोर टू। और कौन से पेयर्स ऐड किए हैं, लाइट कॉइन का कर दिया है, we chain का कर दिया है, आर्बिट्रम का कर दिया है, कॉस्मोस, टेलर, पोल्का डॉट और यूनिस्वैप और ट्रॉन। तो ये फ्यूचर्स में आ गए हैं इस प्लेटफॉर्म के ऊपर पी आई फोर टू। तो कल हमने देखा सोलाना के प्राइस 136 डॉलर तक आ गए थे, हाईएस्ट लेवल है दस आठ डॉलर तक लो लेवल चले गए थे बियर रन में। और हाईएस्ट मतलब कि जो पिछले कुछ टाइम में जो हाई लगा था 126 डॉलर का, उसको ब्रेक किया।
और सोलाना भी बढ़ रही है अपने न्यू ऑल टाइम हाई की तरफ, 250 260 का ऑलरेडी प्रीवियस हाई लगा हुआ है। तो क्योंकि एक स्ट्रॉन्ग क्रिप्टो बन के उभरी है पिछले एक साल में, 1000% की रैली दिखाई है 2023 में, टॉप 10 की क्रिप्टो है, ठीक है। तो स्ट्रॉन्ग पलड़ा हो चुका है सोलाना का मार्केट के अंदर और एक लाख सत्तासठ हज़ार सोलाना बाईस मिलियन डॉलर के ट्रांसफर हो गए यहाँ पे कॉइन बेस के ऊपर। नेक्स्ट अपडेट आ रहा है grey scale spot bitcoin ETF banner featured on Wall Street in New York City. तो न्यूयॉर्क सिटी के अंदर जो है बैनर किसका, बिटकॉइन स्पॉट ईटीएफ का एक छोटा सा क्लिप है जिसको हम अपने टेलीग्राम पे शेयर कर देंगे। तो कहाँ पे, न्यूयॉर्क में वॉल स्ट्रीट पे जो है बिटकॉइन ईटीएफ का बैनर, मतलब बिटकॉइन ईटीएफ, बिटकॉइन छाया हुआ है वहां पे। तो एक लाख सत्तासठ हजार में चार लाख पचास हजार और जोड़ दीजिए और ये नंबर पहुंच गया छः लाख से भी पार। छः लाख सोलाना का मूवमेंट हो गया है अभी अभी, और ये भी सिक्सटी मिलियन डॉलर के हैं, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट है चेन लिंक को लेके, 43 लाख चेन लिंक, fifty, forty three lakh fifty four thousand link 86 million dollar के transfer from unknown wallet to unknown wallet. Next update है यहाँ पे हॉट को लेके। हॉट के मूवमेंट हो रहे हैं पिछले कुछ दिनों से बहुत ज़्यादा, 8.9 बिलियन हॉट 26 बिलियन डॉलर के transferred from unknown wallet to unknown wallet. छः लाख सोलाना में चार लाख छत्तीस हज़ार और जोड़ दीजिए, अब ये दस ग्यारह लाख सोलाना का मूवमेंट हो गया है पिछले कुछ घंटों के अंदर। नेक्स्ट अपडेट है Floki Inu को लेके। Floki Inu की वोटिंग चल रही है, प्रपोजल आया था कल 190 बिलियन बर्निंग का, और कल लास्ट दिन है यानी 24 घंटे रह चुके हैं, और प्रपोजल को वोट यहाँ पे मिल रहे हैं कि हाँ बर्न कर देना चाहिए। बिल्कुल मिलेंगे क्योंकि कम्युनिटी नहीं चाहिए, ये प्रपोजल है, ठीक है। 29 फरवरी को शुरू हुआ था और 2 मार्च को एंड होगा। और वोट अगर आप देखेंगे सबसे ज़्यादा 88% यस बर्न द टोकन्स, तो 190 मिलियन बिलियन टोकन 11 मिलियन डॉलर के बर्न होने ही वाले हैं, अब कोई इसमें डाउट नहीं है। 24 घंटे बाद ये वोट प्रपोजल एंड हो जाएगा, उसके बाद क्विक यहाँ पे बर्न हो जाएंगे 190 बिलियन Floki Inu. तो थोड़ा Floki Inu पे नज़र रखिएगा, अगर मूवमेंट आता है तो प्रॉफिट बिल्कुल उम्मीद है पूरी कि फ्लॉकी की कीमतें कुछ ना कुछ हलचल होगी प्रपोजल से पहले या बाद में, ठीक है, देर सवेर। बस थोड़ा सा गेम का ध्यान रखिएगा, अपना प्रॉफिट देखिएगा और निकल जाइएगा। तो ये होने वाला है यहाँ पे 190 बिलियन स्वाहा होने वाले हैं Floki Inu के। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे Pepe की कीमतों में फिर भारी उछाल, यहाँ पे 33% का जंप और आ चुका है और प्राइस आ चुका है Pepe का 0.0038।
अब Pepe 300% की तरफ ऑलमोस्ट बढ़ चुका है, या 300% ही समझ लीजिए हो चुका है कि पिछले पाँच वन वीक में 300% कीमतें उछल चुकी हैं, बढ़ चुकी हैं Pepe की, और कंटिन्यू Pepe रिकॉर्ड ब्रेक कर रहा है। आज फिर से नया हाई लगा दिया 0.0039 का, और अब Pepe अपना नया ऑल टाइम हाई लगाने भी जा रहा है, क्योंकि Binance पे आने के बाद हमने देखा बहुत प्राइस में नमी आई, ठीक है, और क्योंकि एक साल होने को आया, अप्रैल 2023 में Binance ने लिस्ट किया था Floki Inu को और किसको, Pepe को, अप्रैल में किया था, मई में किया था। तो अब फाइनली Pepe की कीमतों में भारी उछाल और वेल्स बहुत बड़ा गेम कर रही हैं Pepe में। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे shiba Inu की, और shiba Inu भी रुकने का नाम नहीं ले रहा है। जी हाँ बिल्कुल, shiba Inu भी पहुंचने वाला है zero point four time zero fifteen की सीरीज़ के ऊपर। ये हमारा टारगेट था, हमने पहले ही दे दिया था पंप आने से पहले ही, और पंप भी आ चुका है ऑलरेडी। ये लेवल ब्रेक होते हैं ना स्ट्रॉन्ग मूवमेंट से 15-16 के, तो हम सीधा जाने वाले हैं कहाँ पे इस बार, अब की बार दो पार। जी हाँ, दो की सीरीज़ पार होगी shiba Inu की पूरी स्ट्रॉन्ग मूवमेंट से, यानी जो 10 की सीरीज़ आती थी 5 0 4 0, वहाँ से भी अब प्राइस डबल होगा, ठीक है। तो होल्ड कीजिए जो होल्ड कर रहे हैं, क्योंकि होल्ड is gold है shiba Inu के अंदर, और जो ख़रीदने की सोच रहे हैं अब प्राइस बढ़ने के बाद क्या फ़ायदा, क्योंकि हम पहले ही डिस्कस कर रहे थे 5 0 वाले लेवल मिस मत कीजिएगा। तो अभी तो फ़िलहाल प्राइस बढ़े बढ़ सकता है, यहाँ पे 2 का लेवल आएगा तो 3 का भी लेवल आएगा, ठीक है, क्योंकि भैया 18-19 महीने का वनवास है shiba Inu का, और फिर से मूवमेंट आता हुआ shiba Inu का। नेक्स्ट अपडेट आ रही है, few moment ago the tenth million block was minted on the Cardano blockchain. तो फॉर the tenth million जो ब्लॉक है यहाँ पे मिलियन, वो यहाँ पे मिंट हुआ है कार्डानो ब्लॉकचेन के ऊपर, और ये एक बहुत बड़ा माइलस्टोन यहाँ पे कार्डानो का जो सेलिब्रेट कर रहा है। तो मीम कॉइन्स को लेके जैसा प्रेडिक्शन था वैसा ही रिजल्ट, तगड़े पंप हो रहे हैं। विफ की बात करूं, डॉज विफ हैट की, तो इसने वन डॉलर का लेवल ब्रेक किया और हैज़ इंक्रीज 250% इन द पास्ट वीक. एक हफ्ते में 250% इसके भी प्राइस बढ़ गए। And another whale spent 9,999 Solana 1.3 million dollar के टू बाय 1.4 मिलियन विफ। ये स्टोरी रही है डॉज विफ हैट की। तो आज की इस वीडियो को करेंगे यहीं पे एंड, बाकी अपडेट नेक्स्ट वीडियो में। किसी भी क्रिप्टो में अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो रिसर्च करें, वो बहुत ज़रूरी है। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।